तो फ्रेंड्स, आज जो मैं ब्रेड की रेसिपी लेकर आई हूँ, इसे आप बनाकर खाएँगी तो आप ब्रेड की सारी रेसिपीज़ भूल जाएँगी। जैसे कि कटलेट है, पकौड़े हैं, सैंडविच हैं, सारी चीज़ें आप भूल जाएँगे और हर बार जब भी आपको कुछ बनाना होगा तो आप सिर्फ इसे ही बनाएँगे। तो एक बार इसे ट्राई ज़रूर करिएगा, यकीन मानिए आपको ऐसा टेस्ट किसी और रेसिपी में नहीं मिला होगा। तो यहाँ पर सबसे पहले मैंने आधा किलो आलू लेकर उसे बॉईल कर लिया और ग्रेटर से उसे ग्रेट कर दिया है। देखिए, ये ग्रेट करके रख दिए हैं। इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। तो मसालों में सबसे पहले यहाँ पर मैंने लिया है वन टेबल स्पून इसमें मैंने सौंफ ली है और हाफ टेबल स्पून मैंने ब्लैक पेपर लिया है, काली मिर्च पाउडर। हाफ टेबल स्पून इसमें काला नमक लिया, वन टेबल स्पून छोटा है इसको मैंने लिया है जीरे का पाउडर। इसके साथ मैंने दो हरी मिर्च बारीक काट ली हैं और उसके बाद हम देंगे इसमें अमचूर पाउडर। तो ये आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालिए, मैंने यहाँ पर आधा चम्मच लिया है। और अब हम इसमें कटी हरी धनिया ऐड करेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने से पहले हम इसमें टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक को ऐड करेंगे। इसके बाद हम इसे अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि यदि आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और लाइक शेयर करना ना भूलिए। अब देखिए हमारा स्टफिंग जो है वो तैयार हो गई है। तो इसको हम एक साइड में रख देंगे। इसके बाद हम इसके लिए बैटर बनाएंगे जिसमें हमें इसे डिप करना है। तो यहाँ पर मैंने फुल दो कटोरी बेसन लिया, क्योंकि इसमें बैटर ज़्यादा चाहिए रहता है, इसलिए मैंने मीडियम साइज़ की कटोरी ली थी। इसमें मैंने लाल मिर्च पाउडर ऐड किया और हल्दी पाउडर ऐड किया, साथ में इसमें एक चम्मच धनिया पाउडर ऐड किया है और टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक ऐड कर लिया। इसके बाद हम इसमें हरी धनिया ऐड करेंगे और पानी इसमें मिक्स करके इसका एक गाढ़ा सा बैटर बनाएंगे। बैटर बनाते समय हमें ध्यान रखना है कि आपको पानी एक साथ नहीं डालना है, थोड़ा-थोड़ा करके इसमें मिक्स कर देंगे और इसका एक अच्छा गाढ़ा सा बैटर बना लेंगे। देखिए, आपका बैटर इस कंसिस्टेंसी में होना चाहिए, इससे ना ही पतला होना चाहिए ना ही ज़्यादा गाढ़ा। अब हम लेंगे एक फ्लैट सरफेस जिस पर रखकर हम ब्रेड को राउंड शेप में काट लेंगे। तो यहाँ पर देखिए मैंने एक कटोरी ली है जिसके किनारे बिल्कुल नुकीले हैं, मतलब आपको जो मुड़ी हुई डिज़ाइन की रहती है उसको नहीं लेना है, जिससे आसानी से कट जाए उस तरह से कटोरी आपको लेनी है। और यहाँ पर दो ब्रेड रखेंगे, उसके ऊपर हम कटोरी को रख कर उस पर अच्छी तरह से प्रेस करेंगे ताकि उसका राउंड शेप निकल आए। तो देखिए यहाँ पर राउंड शेप निकल आया है। इस तरह से हम बाकी ब्रेड को भी कर लेंगे। इसके बाद हम इसमें ब्रेड को रख कर उसके ऊपर हम लगाएंगे पिज़्ज़ा सॉस। तो थोड़ा-थोड़ा हमको इस पर स्प्रेड कर लेना है।
देखिए, आप इसकी जगह नॉर्मल सॉस भी ले सकते हैं या जैसे मेयो रहता है उसको भी ले सकते हैं। इसके बाद इसको स्प्रेड करने के बाद हम इसमें जो हमने आलू का भरता बना कर रखा है, स्टफिंग बना कर रखी है, उसको उस, इस पर अच्छी तरह से नाइफ़ की हेल्प से स्प्रेड कर देंगे और उसके बाद जो दूसरी ब्रेड थी उसको उसके ऊपर कवर कर देंगे और हल्का सा प्रेस कर देंगे। सारी स्टफिंग को हमें इसी तरह से कवर कर देना है। इसके बाद देखिए यहाँ पर मैंने कढ़ाई में ऑयल डाल दिया, ये अच्छी तरह से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें एक एक करके ब्रेड को बैटर में अच्छी तरह से डिप करेंगे, उसके बाद उसे ऑयल में फ्राई कर लेंगे। फ्राई करने के बाद हम इसे बाहर निकाल लेंगे। तो देखने पर ये बर्गर के शेप के दिखाई दे रही हैं और लुक लाइक ये पूरी बर्गर ही है। इसमें आलू की टिक्की भी है, बस ये है कि ब्रेड के साथ में है। देखिए ये अच्छी तरह से सिक चुकी है। अब हम इस फ्राई ब्रेड को बाहर कर लेंगे। सारी ब्रेड को हमें बिल्कुल मीडियम फ्लेम पर अच्छी तरह से फ्राई कर लेना है और फ्राई होने के बाद इसे बाहर निकाल लेंगे। ऐसे ही हम एक एक करके सारी ब्रेड फ्राई कर लेंगे। देखिए हमारी सारी ब्रेड अच्छी तरह से सिक चुकी हैं। अब हम इसको डेकोर करेंगे। तो आप देख सकते हैं कि डेकोर करने के बाद कितने टेम्पटिंग है।